चलिए आज से हम स्टार्ट करते हैं URINARY REPRODUCTIVE SYSTEM। देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन हमसे क्या पूछता है। Question number 650, When caring for a male client who is receiving chemotherapy for cancerous condition, at which time should the nurse consider spermatogenesis occur? एक व्यक्ति, एक मेल क्लाइंट में स्पर्मेटोजेनेसिस कब होगा? एक मेल में स्पर्मेटोजेनेसिस कब होता है? बच्चे ध्यान रखना, जब कोई भी मेल बेबी पैदा होता है तो उस समय पर बचपन में, उस समय पर उसके पास होते हैं स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया जो बड़े होके प्यूबर्टी के टाइम पर मैच्योर होते हैं और बनाते हैं स्पर्मेटोजोआ। इस प्रोसेस को कहा जाता है स्पर्मेटोजेनेसिस। इस प्रोसेस को कहा जाता है स्पर्मेटोजेनेसिस। यानी कि प्रिमिटिव सेक्स सेल्स कौन सी होती हैं? स्पर्मेटोगोनिया। और वो बाद में प्यूबर्टी के टाइम पर मैच्योर होके क्या बनाती है? स्पर्मेटोजोआ। तो हम क्या बताएँगे कि स्पर्मेटोजेनेसिस कब होती है? At the time of puberty. यही सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 651, a nurse is caring for a client with undescended testicle. एक पेशेंट है जिसका अनडिसेंडेड टेस्टिकल्स है। The nurse teaches the client that the main reason why testicles are suspended in scrotum. क्या रीज़न है कि जो टेस्टिकल्स हैं वो स्क्रोटम में सस्पेंडेड रहते हैं? ये बात हमने इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ी है बच्चे कि स्पर्म के फॉर्मेशन के लिए जो टेम्परेचर चाहिए होता है वो बॉडी टेम्परेचर से कम चाहिए होता है, ठीक है, क्योंकि हीट क्या करती है, स्पर्म को डिस्ट्रॉय करती हैं, इसीलिए हमारे शरीर के तापमान से कम तापमान चाहिए होता है स्पर्म के फॉर्मेशन के लिए, और इसीलिए स्क्रोटम के अंदर हमारे टेस्टिकल्स रहते हैं ताकि वहाँ पर जो टेम्परेचर है वह कम मेंटेन किया जा सके। तो आंसर हम क्या बताएँगे, protect the sperm from high abdominal temperature. Sperm को हाई हीट से, हीट क्योंकि स्पर्म को डिस्ट्रॉय करता है, इसलिए हीट से बचाने के लिए, हाई टेम्परेचर से बचाने के लिए जो टेस्टिकल्स होती हैं वह स्क्रोटम्स में एम्बेडेड होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 652 छोड़ दीजिए, आप खुद से कर लीजिएगा, कोई कॉन्सेप्ट इसमें से निकल के सामने नहीं आ रहा है। 653 में बढ़ते हैं। Question number 653, a nurse is caring for a client with the diagnosis of cancer of prostate. Prostate cancer एक व्यक्ति को है। Which serum level should the nurse teach the client to monitor follow the course of disease? अगर किसी को प्रोस्टेट कैंसर है तो उसके बॉडी में किस चीज़ का लेवल बढ़ा हुआ रहेगा? आंसर जाएगा prostate specific antigen, PSA। Prostate specific antigen का लेवल बढ़ा हुआ रहेगा उस व्यक्ति में जिसको प्रोस्टेट कैंसर है, ध्यान रखिएगा। ट्यूमर मार्कर, कैंसर मार्कर काफ़ी बार पूछे जाते हैं, जैसे सी ए नाइनटीन नाइन किसका है बच्चे ट्यूमर मार्कर?
इंटेस्टाइन कैंसर का, इंटेस्टिनल कैंसर का मार्कर है सी ए नाइन्टी नाइन। इसी तरीके से सी ए वन ट्वेंटी फाइव किसका है, ये मुझे आपको कमेंट्स में बताना है, ठीक है। आप मुझे बताएंगे सी ए वन ट्वेंटी फाइव किसका है, सी ए फिफ्टीन थ्री किसका है, अल्फा फीटोप्रोटीन किसका है, अल्फा फीटोप्रोटीन किसका होता है बच्चे, liver cancer. C A one twenty five ovarian cancer, C A fifteen three breast cancer, C A ninety nine intestinal cancer, P S A prostate cancer, N M P twenty two, N M P twenty two bladder cancer. ये सारे याद रखिएगा, ब्लैडर कैंसर, ये सारे ट्यूमर मार्कर याद रखिएगा, ये पूछे जाते हैं। चलिए next question number 654। A nurse is caring for a client with the diagnosis of BPH, benign prostate hyperplasia. एक व्यक्ति का डायग्नोज हुआ है। What information about the condition is important for the nurse to consider when caring for the client? BPH अगर किसी व्यक्ति को हुआ है तो उस व्यक्ति को और क्या हो सकता है? ध्यान से देखिए बच्चे, मान लीजिए ब्लैडर एम्प्टी नहीं हो पा रहा है क्योंकि यहाँ पर हो चुका है प्रोस्टेट, उसको बीपीएच हो चुका है, benign prostate hyperplasia. Prostate enlarge होने की वजह से ब्लैडर खाली नहीं हो पा रहा है, यूरिन बिल्डअप कर रहा है, यूरिन धीरे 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 बिल्डअप करेगा और यूरेटर में पहुंचेगा, यूरेटर के बाद यूरिन जाएगा किडनी में और किडनी में बैकअप करने लगेगा यूरिन। और जब किडनी में यूरिन बैकअप करने लगता है तो उस कंडीशन में आप देखोगे यहाँ पर पूरी स्वेलिंग होती हुई नजर आएगी किडनी की, और उसे कहते हैं हम हाइड्रोनेफ्रोसिस। तो प्रोस्टेट का इनलार्ज हो जाना यूरिन बैकअप करवाता है, जिसकी वजह से हाइड्रोनेफ्रोसिस व्यक्ति में देखने को मिल सकता है। मैं आपको इमेज दिखाता हूँ, इस डायग्राम को देखिए बच्चे, प्रोस्टेट इनलार्ज होते हुए नजर आ रहे हैं आपको। जैसे ही प्रोस्टेट इनलार्ज हुए, अब यूरिथ्रा कंप्रेस हो चुकी है, तो यूरिन जो है वो बाहर नहीं निकल पा रहा है। जब यूरिन बाहर नहीं निकल पा रहा है तो यूरिन बिल्डअप कर रहा है और धीरे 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 करके वो यूरेटर में बैकअप कर रहा है। यूरेटर में बैकअप करने के बाद धीरे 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 यूरिन इतना ज़्यादा है कि वह किडनी में बैकअप कर रहा है, जिसकी वजह से आप देख रहे हो स्वेलिंग नज़र आ रही है आपको किडनी में, जिसे हम कहते हैं हाइड्रोनेफ्रोसिस। हाइड्रोनेफ्रोसिस और हाइड्रोयूरेटर होता हुआ भी आपको नज़र आ रहा है। अब आपको यूरेटर भी स्वेल देखिएगा, नॉर्मल कंडीशन ऐसी होती है, लेकिन इस पेशेंट में बीपीएच की वजह से ये हो चुका है। तो कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछे कि बीपीएच की वजह से मरीज को क्या हो सकता है, एक और एक आंसर जाएगा हाइड्रोनेफ्रोसिस, क्योंकि यूरिन बैकअप करता है पीछे की तरफ। तो अब मुझे इसका आंसर बताइए कि आंसर क्या जाना चाहिए। आंसर जाएगा कि हम मरीज को प्रीडिस्पोज करेगा हाइड्रोनेफ्रोसिस के लिए, ठीक है। बीपीएच का होना हाइड्रोनेफ्रोसिस करवा सकता है व्यक्ति को। चलिए next, Question number 655, a nurse is caring for a male client who is scheduled for dilation of urethra. एक व्यक्ति है जिसका यूरिथ्रा डायलेट करना है हमें। Which structure surrounding the male urethra should the nurse include in teaching program? Urethra के आसपास कौन सा स्ट्रक्चर है जिसके बारे में नर्स प्रोसीजर से पहले एक्सप्लेन करेगी? अगर आपको यूरिथ्रा को डायलेट करना पड़ रहा है, इसका मतलब वो कंप्रेस हो चुकी है। किसकी वजह से? एकमात्र स्ट्रक्चर जो यूरिथ्रा के आसपास होता है उसे हम कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट। तो जाहिर सी बात है, अगर आप डायलेशन ऑफ यूरिथ्रा के लिए समझा रहे हो तो आप समझाओगे प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में भी, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा स्ट्रक्चर है जो यूरिथ्रा को सराउंड करता है, आंसर जाएगा प्रोस्टेट। चलिए, तो ये देखिए नॉर्मली ये यूरिथ्रा होता है और इसके आसपास यहाँ पर क्या होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड होती है। और जो हम बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लेजिया पढ़ते हैं उसमें यह प्रोस्टेट काफ़ी इनलार्ज हो जाता है, जिसकी वजह से यूरिथ्रा को यह कंप्रेस करता है और बीपीएच के लक्षण आते हैं। Question number 656, a nurse is counselling a woman who had recurrent UTI. एक वुमन में रिकरेंट यूटीआई हो रही है, यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन बार बार हो रहा है। What should the nurse explain is the reason why women are at greater risk than men for contracting UTI? UTI females में ज़्यादा क्यों होता है? इसके दो रीज़न होते हैं बच्चे। एक तो जो यूरिथ्रा होता है, यानी यूरिथ्रल ओपनिंग जो होती है फीमेल में, वो एनस के क्लोज होती है, जिसकी वजह से यूटीआई इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है एसेंड होने का। और सेकंड, यूरिथ्रा की जो लेंथ होती है फीमेल में वो काफ़ी शॉर्ट होती है। मेल की लेंथ आप देखोगे 18 से 20 सेंटीमीटर होती है, लेकिन फीमेल में यूरिथ्रा की लेंथ सिर्फ 4 सेंटीमीटर होती है। इसीलिए इतना शॉर्ट यूरिथ्रा होने की वजह से ज़्यादा चांसेस होते हैं कि फीमेल को इन्फेक्शन एसेंड कर जाए, ऊपर की तरफ चले जाए। इसीलिए शॉर्ट यूरिथ्रा की वजह से फीमेल में यूटीआई ज़्यादा होता है। और close proximity to anus, anus के क्लोज प्रॉक्सिमिटी में होने की वजह से भी फीमेल को यूटीआई ज़्यादा होता है। तो आंसर क्या जाएगा, क्यों फीमेल्स को यूटीआई ज़्यादा होता है? Because of proximity of urethra to anus. Anus के क्लोज प्रॉक्सिमिटी में यूरिथ्रल ओपनिंग होती है, इस वजह से भी फीमेल को यूटीआई ज़्यादा होता है। और एक क्वेश्चन याद रखिएगा, जब भी फीमेल को यूटीआई होता है, फीमेल को ऐसा जूस दीजिए जो फीमेल के यूरिन को एसिडिक बना दे, ताकि एसिडिक इन्वायरमेंट में बैक्टीरिया ग्रो ना कर पाए। ये बात ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आता है। ऐसा जूस पिलाएँ जो उसके यूरिन को, यूटीआई में ऐसा जूस पिलाएँ फीमेल को जो उसके यूरिन को कैसा बना दे, एसिडिक, ताकि उसमें बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाए। और जब बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाएँगे तो यूटीआई ठीक हो जाएगा। तो उस जूस का नाम क्या है? Cranberry juice, cranberry juice. इसीलिए फीमेल को, यूटीआई वाली फीमेल को क्रैनबेरी जूस पिलाया जाता है क्योंकि वो उसके यूरिन को एसिडिक बनाती है।
ठीक है, next question number 657, a routine analysis is ordered for a client. एक क्लाइंट के लिए रूटीन एनालिसिस किया जा रहा है। What should the nurse do if the specimen can not be sent immediately to laboratory? अगर लेबोरेटरी में आप एकदम से इमीडिएटली सैंपल को नहीं भेज पा रहे हो तो आप क्या करोगे? आप उस यूरिन सैंपल को रेफ्रिजरेट कर दोगे। आप उस यूरिन सैंपल को रेफ्रिजरेट कर दोगे। अगर आपने कोई यूरिन का सैंपल लिया और आप उसको इमीडिएटली नहीं भेज पाए, कोई बात नहीं, आप रेफ्रिजरेट कर दो उस यूरिन सैंपल को। इससे क्या होगा? इससे उसमें, उस यूरिन सैंपल में कंटेमिनेशन नहीं होगा, ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया नहीं होगा, growth of bacteria, bacteria grow नहीं होगा उस यूरिन स्पेसिमन में, उस यूरिन सैंपल में। ठीक है, तो जाहिर सी बात है जब भी अगर आपने यूरिन का सैंपल लिया और उसे आप इमीडिएटली नहीं भेज पा रहे हैं तो तब तक के लिए उसे रेफ्रिजरेट कर दे ताकि उसमें बैक्टीरिया ग्रो ना करे। चलिए नेक्स्ट।